और पंजाब के आगामी चुनाव में राच्मे आमात्मी पार्टी के सबसे बड़े श्यहरे के रूप में देखी जा रहा है सांसाथ भगबंत मान ने प्रेस कॉन्फरेंस का रच्रीत का दाबा किया भगबंत मान ने चुनाव आयोख को धन्नबाद देते हुए काया कि पंजाब के जनता लंबे समय से सरकार बदलने के मूड में थी और अब पंजाब के लोगों को मौका मिला है भगबंत मान से साथवी कहा है कि इस बार आप पंजाब के लोगों का भरोसा जीतेगी और दी बदाई देनी चौना के काफी लंबे समय तो उडिक्या जा रहा चोन जापता जिड़ा है वो लागू हो गया है चौदां फर्वरी फैसले दा दिन ते दस मार्च उस फैसले नूँ सुनावन दा दिन आ गया और जीडियां गाइडलाइंज ने उस हाड़ी पार्टी न क्योंकि दोटू दोर दे आसी माहरा दिली दे वज़े दोटू दोर कंपेइन कर देने साथे जड़े वलंटीर ने एथे भी असी जड़ी गरंटी लेके जान दे सीगे उनना दे फारंप्राव ने अन्ना रिस्टेशन करोनी तांसी ओल और डिक दोटू दोर तक कर चुके दोटू आपने सारी पंजाल होर भी करांगे शोशल मीडिया थे एए मैसेज जा अपनी स्पीच जा अपना रोड में जारी करना आ ओधे भी असी स्पैसलिस्ट अजी सोशल मीडिया दे क्योंकि साथे को ड़ी जनूनी ने जिड़े पामकर ने जिड़े साथे बोलंटीर न दूजिया पाटी यहनु शैद जड़िया ओओ कंप्यूटर भी जाओ पूरा आईटी सेल तनखात रखने पहने साथे जड़े जिड़े ने जिनूनी ने फर्क है ओपन जाबनू प्यार कर देने ओओ आओ देप विखनू देख रहे ने आमानी पाटी चो असी लड़ना है ते जिस तरांदा अंडरकरंट जिस तरांदा महौला सी देखे है लोक नमी कहानी लिखनू काले ने इसका के कल चोन जाबते दी भी खुशी मनाई गिया बहुत सारे अलाक्यांचे के शुकर है सड़ा खेड़ा शुटे है ना तो ते जड़ी सरकार है होन चोन जाबते दी कि शुकर है आज सानुकी नमा अलान सानुकी नमा गाप जानमा बोर्ड पंजाद वेचे देखनों नहीं मिलूगा हूं तो बोर्ड उत्तर गए ने सो मैं उमीद कर दा एलेक्शन कमिशन तो के निरपक्ष जिडियां पारदर स्टारी जिडिए लेक्शन अथे होगी पौन लिस्ट ने ओ किसे तरम देना आते जा कोई ऐस तरह दा तोड़ फोड करके पंजाब इलेक्षन नूँ पोलराइजिक पोलराइजेशन करन दी कोश्च करन गे पर पाई चरक सांज नी तोड़नी अपन एक तप बना के रखनी आमन शानती और एक मजबूत सरकार आमानी पार्टी दी दस मार्च नू आ रही है उस तो बाद पंजाब दा हर बार के जिड़ है वो खोश होगा किसे नू तरने नी लोने पहने किसे नू टाबरते चड़ना नी पहना किसे नू टैंकियां ते नी चड़ना पहना